Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको पता है कि 28 दिसंबर से 17 जनवरी 2022 के बीच में जो एग्जामिनेशन हुए थे उनके लिए challenge evaluation के फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो challenge evaluation के फॉर्म दो स्टेज में भरे जाते हैं। स्टेज वन जहां पे आप कॉपी देख सकते हो और उसके बाद स्टेज टू जहां पे आप कॉपी को रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो स्टेज वन के लिए फॉर्म भरने की जो डेट है वो पंद्रह मई दो हज़ार बाईस एक्सटेंड करके हुई थी। तो स्टेज वन की डेट जो है उसको एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। उसको फॉर्म स्टेज वन के लिए जो कॉपी देखने का फॉर्म होता है उसके लिए फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो पंद्रह मई दो हज़ार बाईस ही रहेगी। उसके बाद वो फॉर्म बंद हो जाएगा। वहीं पे स्टेज टू जहां पे आप अगर कॉपी देखते हो उसके बाद आपको लगता है कि नहीं आपको कॉपी रीचेक करवाना है तो स्टेज टू में जाना होता है। तो स्टेज टू जो है जहां पे रीचेकिंग के लिए फॉर्म जो है उसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब जो है आप बीस मई दो हज़ार बाईस तक स्टेज टू के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो याद रहे कॉपी देखने के लिए जो स्टेज वन है वो स्टेज पंद्रह मई दो हज़ार बाईस ही रहेगी, लेकिन स्टेज टू जो कि फॉर्म रीचेक करने के लिए कॉपी रीचेक करवाने के लिए जो फॉर्म भरा जाता है उसकी डेट को यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि इच्छुक छात्रों को ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि दिनांक बीस मई दो हज़ार बाईस तक विस्तारित कर दी गई है। तो अभी आपको ई आर पी पंद्रह मई दिखा रहा होगा, लेकिन आप जब, अ, कल या परसों जाएंगे तो वो डेट एक्सटेंड हो जाएगी और स्टेज टू के लिए बी-, बीस मई हो जाएगी और जो स्टेज वन है वो पंद्रह मई को क्लोज हो जाएगा। तो अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो उसको जल्द से अप्लाई कर लें। Wish you all the best, keep watching.